राजकुमारी जी, क्या आपको लगता है कि आपका ये फैसला प्रजा और राज परिवार दोनों के लिए सही होगा? क्या आप सच में राजकुमार सूर्यवीर से विद्रोह करने के बारे में सोच रही हैं? ये सुनते ही rajkumari amira सेनापति से कहती है, आपका सवाल ही गलत है सेनापति महोदय, हम अपने भाई के खिलाफ नहीं बल्कि माहिष्मति के दुश्मन के खिलाफ विद्रोह करने की बात कर रहे हैं, जो हमारे पिता और माहिष्मति के पालनहार महेंद्र बाहुबली से हमने सीखा है। और परिवार से पहले प्रजा है और हमारी प्रजा हमारी परिवार है और उनके लिए हम किसी भी हद तक जा सकते हैं। ये सुनते ही सेनापति के साथ साथ राजकुमारी के साथ खड़े बाकी के सभी मंत्री और सलाहकार शांत हो जाते हैं और उनमें से एक वक मंत्री कहता है, rajkumari amira में राजमाता शिवगामी जैसा साहस, अपनी माता देवसेना जैसी दरियादिली और अपने पिता महेंद्र बाहुबली जैसा राज्य संभालने का हुनर है। महेंद्र बाहुबली ने जब भल्लाल देव को खत्म कर माहिष्मति की गद्दी संभाली और राज्य को फिर से स्थिर किया और आसपास के राज्यों के साथ संधि कर माहिष्मति राज्य को एक रस किया और उसे फिर से एक अच्छे मुकाम पर पहुंचाया, उसमें लगभग पांच से छह साल का वक्त गुजर गया और इसमें देवसेना और कटप्पा ने भी उनका काफी साथ दिया। और इसी बीच बाहुबली और देवसेना के घर rajkumari amira का जन्म हुआ और उसके दो साल बाद राजकुमार सूर्यवीर का भी जन्म हुआ। दोनों भाई बहन में अटूट रिश्ता था। अगर rajkumari amira छांव थी तो राजकुमार सूर्यवीर का तेज सूर्य से कम नहीं था और ये दोनों साथ में मिलकर अपने प्यार और विश्वास के साथ एक साथ बड़े हो रहे थे और माहिष्मति की प्रजा को अपना परिवार मान, अपने माता-पिता को भगवान का दर्जा देकर राजकुमार और राजकुमारी बीस सालों बाद एक जितने ही साहसी, बहादुर और कुशल योद्धा बने। और अब वक्त आ गया था माहिष्मति के अगले उत्तराधिकारी को चुनने का। सारी प्रजा, राजपरिवार और मंत्री गण सबको ये यकीन था कि माहिष्मति के अगले उत्तराधिकार राजकुमार सूर्यवीर ही बनेंगे, क्योंकि बाहुबली के बेटे से अच्छी तरह से माहिष्मति को और कौन समझ सकता है। लेकिन जब बाहुबली और देवसेना ने कृष्ण महोत्सव के दौरान यह ऐलान किया कि माहिष्मति के अगले उत्तराधिकारी rajkumari amira होंगी और सेनापति राजकुमार सूर्यवीर होंगे, तब दो तरह के अभिप्राय देखने को मिले। जहां राज्य का एक हिस्सा rajkumari amira में राजमाता शिवगामी की झलक देख रहा था, तो वहीं कुछ लोगों का कहना था कि एक स्त्री से बेहतर ये राज्य एक पुरुष ही चला सकता है। तो वहीं राजकुमार सूर्यवीर अपने पिता के इस फैसले से काफी खुश थे, क्योंकि उनके लिए उनकी बड़ी बहन एक प्रेरणा थी और वो जानते थे कि rajkumari amira से बेहतर इस राज्य को और कोई नहीं चला सकता। इसीलिए जब इस ऐलान के बाद अमीरा सूर्यवीर के पास पहुंची, तब उन्होंने अपनी बहन को गले लगाकर कहा, मैं आपके लिए काफी खुश हूँ जीजी, और मैं हमेशा आपकी सेवा में हाजिर रहूंगा और हम दोनों मिलकर हमारे स्वर्ग जैसे राज्य की रक्षा करेंगे। ये सुन अमीरा के दिल में जो एक छोटा सा संदेह था वो भी दूर हो गया और उसने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे मेरे छोटे भाई से यही उम्मीद थी और मैं जानती हूँ समय आने पर तुम मेरी और माहिष्मति की ढाल जरूर बनोगे। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि इन दोनों भाई बहन के बीच दरार आई और दोनों एक दूसरे के खिलाफ हो गए? ये जानेंगे हम अगली वीडियो में। तो तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिएगा और Bahubali 3 के आगे की कहानी क्या हो सकती है ये हम आपको बताते रहेंगे। तो आप हमें बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जिसका नाम है Bollygrad Studios.